लाज 10, चैप्टर 8, एक्सरसाइज 8.1 का क्वेशन 2 है, क्वेशन है, इन फिगर 8.13 हमें फिगर दी हुई है, 10P-4R हमें निकालना है, तो सबसे पहला काम हुमारा मैंने आपको प्रिवेस वीडियो में भी बताया है, हमें 2 साइड दी हुई है, तो सबसे पहला काम है हमें 3rd साइड निकालना, ठीक है, 90 डिगरी के सामने वाली H है, जिए पाइथागोरस लगाओगे तो किसी को भी P और B माल लेना एफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये एक ही साइड में स्क्वाइर में आनी है, ठीक है, तो हम बात करते हैं अपना इन ट्राइंगल, PQR, PQR मे मैंने क्या यूज की, by using Pythagoras theorem, by using Pythagoras theorem, क्या होती है, H² is equal to P² plus B², यहाँ पे जो आपका H है वो है, PR का स्क्वाइर, जो P है वो QR का स्क्वाइर, प्लस PQ का स्क्वाइर, PR आपका 13 का स्क्वाइर, QR आपको find out करना है, प्लस PR आपका 12 का स्क्वाइर, 13 का स्क्वाइर होता है, 169 is equal to QR स्क्वाइर, 12 का होता है 144, यह जाएगा माइनस में, QR का स्क्वाइर, QR का स्क्वाइर आया, 9 में से 4 गया, 5, 6, 25, QR आया, आपका स्क्वाइर रूट 25 क्योंकि स्क्वाइर उधर जाकर बनता है स्क्वाइर रूट QR आया आपका 5 ठीक है QR आगया अब देखो अब हम पहले 10P निकालेंगे फिर 4R निकालेंगे फिर हम 10P माइनस 4R की बढ़ी निकालेंगे तो जब मैं 10P की बात कर रही हूँ ठीक है तो मैं आपको फिगर बना के दिखाते हूँ यह आपकी फिगर है PQR यह 12 है यह 13 है यह 5Y जब मैं P एंगल की बात कर रही हूँ तो P यानि की यह वाला एंगल तो आपका परपेंडिकुलर होगा यह जो इस भी हम एंगल की बात करत बेस है आपका PQ तो यह आया आपका 5 by 12 ठीक जब आप कोट आर की बात करोगे तो कोट आर अब आप बात कर रहे हूं मैं एक और एंगल में आते इसमें तो confusion create हो जाएगी यह मेरा triangle है यह right angle है यह PQR यह 5 यह 13 यह 12 हम बात कर रहे हैं एंगल आर की तो यह जब हम एंगल आर की बात कर रहे हैं तो एंगल आर के सामने वाला आपकी बार P यह होगा बेस आपका यह होगा और यह आपका है ही कोट होता है 10 का opposite यानि कि अगर 10 P by B है तो कोट आर होगा आपका B by P ठीक है बेस है आपका QR और perpendicular है आपका PQ QR है आपका 5 PQ है आपका 12 यह तो सेम ही है ना क्य 5 by 12 माइनस 5 by 12 यानि कि 10 P माइनस पोट आर की वेल्यू आई आपकी 0 वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स पो वाचिंग